तो 2 जो सबस्वाराली सिस होते इसमें 4 तीन गारमेटर्स होते मेंली स्श्पूर्म कांट मोटिलिटी और मॉफॉलोजिए तो इसमें से जो मोटिलिटी है वो कितनी होनी चाहिये 40% मोटिलिटी होनी चाहिए मतलब आपके सो मेंसे 40 sperms मोटाइल होने चाहिए इसमें भी अलग-अलग चीज़े होती है जैसे एक होती प्रोग्रेसिव मोटिलिटी होती है एक होती है फॉरवर्ड मोटिलीटी ठीक है तो बट नॉर्मली मोटिली परसेंट होनी चाहिए ये किसने बताया है तो ये डबलो एचो की 2010 में जो गाईडल है सिमेन सैम्पल लेके तो स्पर्म मतलब डेत भी होती है जैसे एक टाइम के बाद तो इसलिएं आपको डवलेज़ भोलता एक गंदे के अंदर-अंदर सैंपल कलेक्ट करने के बाद एक घंटे के अंदर अंदर आपको स्पर्म मोटिलेटी करनी चाहिए इसका मतलब क्या हो सकता है कि एक गंटे तक sperm जिन्दा रह सकते हैं ठीक है अगर आपको कुछ इन डीटेल इन साइट से इस टॉपिक पे तो आप मुझे डिस्कुस कर सकते हैं कि अग्यली का थी अगर एन अगर अन ब्सक्त मुझे डीक सिचानक भी को मोझे तोन कि प्यक्राव स्कावी क्या थी कै होती है अगर अधर अगर थैक से श्चानक मॉझे सभाई, क्या थेर ननमॉर्टेलिट रह से गराद्छी क्या है तेकal ngon ज।ूं क्या है क्लिए आई च्म